माथिप्रदेश के उजयन में एक डॉक्टर कोरोना संक्रमितों की इलाज के दौरान खुद कोरोना की चपीट में आ गए हालत इतनी गंभीर हो गई कि उनका बचपाना मुश्किल था आनन्फानन में उन्हें इंदौर के अरुबिंदो आस्पिटल लाया गया यहां एक महीने तक संक्रमित डॉक्टर जिन्दगी और मौद के बीच संखर्ष करते रहे पिड़ित डॉक्टर का छे महीने का बेटा है बा मुश्किल से एक दो बार ही अपने बेटे से मिले है आखिरकार एक महीने के लंबी लड़ाई के बाद डॉक्टर ने जिन्दगी की जंग जीत ली अनुगरह दुबेब पेशे से डॉक्टर है छे महीने के बेटे पतनी और माता पिता और भाई से दूर ये नौजवान डॉक्टर विपरित हालतों में अपनी ड्यूटी परदता रहा उज्जेन के आर्डी गार्डी अस्पताल में कोरोना मरीजों का कई दिनों तक इलाज करते रहे इलाज करते करते वे खुझ संक्रमित हो गये उन्हें उसी अस्पताल में भर्दी किया गया सांस लेने में तकलीफ होने लगी उनकी रिपोर्ट में कोरोना पॉसिटिफ निकला उन्हें गंभीर अवस्था में इलाज के लिए इंदौर के श्री अरुबिंदो अस्पताल लाया गया यहां हालात इतने पेचिदा हो गए कि कुछ दिनों तक तो लगा शायद अनुगरह का जिंदा बचपाना अब मुम्किन नहीं है डॉक्टर अनुगरह को कोरोना संक्रमंट के दौरान कई तरह की बिमारियों ने घेर जिया था संक्रमंट की वजह से फेफडे, हार्ट और शुगर जैसी बिमारियां शरीर में दस्तक दी चुकी थी डॉक्टर अनुगरह गौलियर के रहने वाले हैं और जैन के आर्डी गार्डी मेडिकल कॉलेज से एमडी कर रहे हैं संक्रमंट से ठीक होने के बाद अब वो अपनी जिंदगी की नई शुरुआत करेंगे इंदौर का श्री अरुबिंदो अस्पताल महामारी के इस कठिन दौर में जिंदगी लोटाने वाला अस्पताल सावित हुआ है अब तीन हजार लोगों कोरोना से मुक्त कर उन्हें सा कुशल घर पहुचा है चा चुका है कोरोना संक्रमित हजारों लोग इस अस्पताल से अपनी नई जिंदगी के साथ चेहरों पर मुस्कान लिए लोट रहे हैं अस्पताल के चेयर्मेन डॉक्टर विनोद भंडारी खुद मरीजों की देखरेख में चुटे हैं डॉक्टर अनुगरह को बचाना उनके लिए एक चैलेंज था जिसे उन्होंने पूरा कर दिखाया कुछ दिन देखने के बाद कुछ दिन ट्रिक्मेंट तो स्टार्ट कर दिया था हम लोग दवाईय वगरे सब ले रहे थे कुछ दिन बाद जाच कराने पर मालूम पड़ा कि हम हमको भी कोविड-19 स्टेटस पॉस्टिव आया है उसके बाद हम भरती किया गया आड़ी गड कर दिशन तेजी से बिगड़ने लगी और मेरे सारे टीचर्स और मेरे प्रोफेसर्स ने समय रहते देखते हुए और सभी चीजों को खयाल रखते हुए मेरी फैमली से बात करके और यह डिसीजन लिया समय रहते कि इनको बड़ी जगा शिफ्ट किया जाए और मुझे तु यह काफी कठिन सामय था मेरे लिए मेरी फैमली के लिए भी लेकिन थैंक्स टू गॉड मैं ठीक हो गया हूँ अब करेंगे डॉक्टर आप डॉक्टर से पेशेंट बने और तिरे डॉक्टर की तरह आप अपने ड्यूटी इस तरह पर जाएंगे और किस तरह का ज़बा है क मैं तो यह कहना चाहूंगा कि हम सब को काम करना है कितनी बड़ी आपदायस अपनी साफधानी रखनी है लेकिन काम काम करने से डरना नहीं है पीछे नहीं हटना है और उसी जज़बे के संग वापस से मैं अपनी जूटी जोइन करूंगा आपकी एक्जाम भी है हाँ मेरी एक्जाम है बहुत जल्दी है एक्जाम के बाद ही बागी का कुछ भी बता पाइग एक्जाम तो है मेरे अग्जाम दे रहा हूं मैं देना भी चाहता हूं में मुझे लगता यहां सेमस अवह इतने दिन करके और मिरे संग इतली मे возможно करी गई है फिजो थेरपी वगेरा डिपार्टमेंट ने बहुत मेहनत की है बाद में आफ्टर जब मैं नेगिटिव हो गया कोई नेगिटिव हो गया स्टेटस ठीक हो गया लेकिन सांस लेने में मुझे कॉंप्लिकेशन थे सांस लेने में तकलीफ थी ऑक्सीजन नहीं हट पा रही थी सीटी स्कैन में ये बताया गया कि फेफरों में बहुत ज़्यादा फाइबरोसिस हो गई है तो उसके बाद फिर ये लगा कि पता नहीं ऑक्सीजन कब हटेगी तो मेरा स्टे बहुत प्रोलॉंग्ड हो गया यहां पर काफी टाइम हो गया मुझे एक महीने से ज्यादा हो गया इस अस्पताल में और फिजियो थेरपी डिपार्टमेंट और फिजियो थेरपिस डॉक्टर्स ने बहुत मेहनत करी और आज यह है कि अब मेरी ऑक्सीजन हट चुकी है मैं आपसे बात कर रहा हूँ आज मैं फ्रेश हौवा में सांस ले पा रहा हूँ बीच में कंडिशन ऐसी लगने मुझे खुद मेरे इमर्य टूटने जैसे हो गई थी कि मुझे लगने लगा था कि कब हटेगी ऑक्सेशन हटेगी भी कि नहीं हटेगी मैं औक से नहटा के चल पाऊँगा कि नहीं चल पाऊँगा क्योंकि बहुत टाइम लग गया था यह बिल्कुल नया है यह ट्रांस्फोर्मेशन है मेरे लिए यह मेरे लिए बिल्कुल नई जिंदगी है मैं मतलब इसको एक नए तरह से जीना चाहता हूँ कुछ चीजों की जो मैंने हमेशा कुछ लापरवाईयां करी अपने आपको ध्यान ने दिया यह मेरे लिए ट्रांस्फोर्मेशन है कि मुझे अपने ऊपर भी थोड़ा ध्यान देना है फिर उनसे बात करी और फिर यह तैयार हो गए तुरंती फिर इनको यहां लाया गया और फिर धीरे धीरे यह इनका सुधार हुआ फिर ना पंदरा दिन तक यह स्टेबल रहें ना सुधार हो रहा था ना ऑक्सीजन हट रही थी वह एक ऐसा समय था इसने बहुत हिम्मत से काम लिया यह मैं कहूंगी और कोई होता तो टूड जाता मैं इनका छोटा भाई हूँ मेरे नाम अभिनव है और हमारी फैमिली में मम्मी पापा ब्रदर मेरे और इनकी वाइफ और छोटा बच्चे है बच्चे अभी सिर्फ 6 महीने का है और उससे यह एक दो बारी मिल पाए है अभी तक यह बड़ा कठिन समय था जिस वक्त यह नि जिसको इनकी वाइफ ने बहुत ही हिम्मत से निभाया और मैं इनका छोटा ब्रदर हूँ तो पूरा सही होग मैंने भी किया और कुल मिला के राइट टाइम राइट डिसीजन हुआ कि इनका सारा ट्रीटमेंट बहुत अच्छा हुआ एक छोटी सी किरन सब के पास थी कि य आज इश्वन ने पूरी मदद की है डॉक्टर ने पूरी मदद की है और आज वो दिन आ चुका है जिसमें ये सफल हुए है और ये स्युद्ध में जीत हुई है डॉक्टर दूबे है जब आडिगाडी में ड्यूटी कर रहे थे और इनका सिम्टम डेवलप हुए तो इनक सब्सक्राइब है जो भी इस कारोना में कॉंप्लिकेशन हमने देखे वो इनको सब हुए और लुकिली भगवान की दया थी और लोगों की मेहनत हमारे डॉक्टर्स की और सब की कि इनको हर दवई सूट करी और हर दवई का इलाज जब करते गए तो हमें और इनको सांस लेने में इतनी तकलीफ होती थी कि दिन भर ये थोड़े मोटे भी थे तो उससे भी तकलीफ आती थी वो जब ठीक हुआ तो इनके लंग में फाइब्रोसिस चालू हो गई फाइब्रोसिस को फर ठीक करने की कोशिश करी मशला हमने यहां तक तैयरी कर ली दिए क अगर होगा तो इंका लंग ट्रांस्प्राइंट विदर आएंगे